ईश्वर कौन है, कैसा है, वह निराकार है या साकार? अगर वह निराकार है तो उसे मूर्ति रूप में क्यों पूजा जा रहा है? कैसे करें ईश्वर की सच्ची आराधना? मूर्ति पूजा करें या ना करें? क्या आपके मन में भी ये सवाल उठते हैं? ये कुछ ऐसे सवाल हैं जो कई लोगों के लिए आज तक सवाल ही बनकर रह गए हैं। कई लोगों ने इनके जवाब दिए हैं, लेकिन फिर से इन सवालों को उठाया जाता है। तो आइए मूर्ति पूजा एवं मूर्ति उपासना रहस्य इस विषय को SIRSHREE द्वारा संक्षेप में समझें।
एक इंसान एक नंबर को कहता है ये छः है, एक कहता है ये नौ है। आप जानते हैं दोनों अलग-अलग दिशाओं से देख रहे हैं। एक लेफ्ट हैंड साइड से देखेगा तो वो कहेगा ये तो एक समुंदर की लहर है। एक राइट हैंड साइड से देखेगा कहेगा ये तो एक नाखून का चित्र है, लंबा बड़ा हुआ नाखून। वही नंबर, वही चित्र अलग-अलग दृष्टिकोण से देखा गया और चार चीज़ों के बारे में बताया गया। मगर आप जानते हैं सभी सही हैं अलग-अलग दृष्टिकोण से। अगर वे आपस में झगड़ा कर रहे हैं इसका अर्थ उनके पास आधा सत्य है। पूरा सत्य पाने के लिए इस विषय को हम गहराई से समझेंगे। शुरुआत के चार प्रश्न होते हैं जो लोगों को आते रहते हैं, जिन पर लोग खोज नहीं करते, मानकर बचपन से चलते हैं, जानकर नहीं मानकर चलते, मान्यता बन जाती है। तो ऐसे क्या चार प्रश्न है जिन पर लोगों को क्लियरिटी मिलनी चाहिए। पहला, ईश्वर है या नहीं है, इस पर लोगों के वाद विवाद चलते रहते हैं। नास्तिक और आस्तिक, इन दोनों के झगड़े चलते रहते हैं। आस्तिक के पास भी आधा ज्ञान है, नास्तिक के पास भी आधा ज्ञान है, उनका झगड़ा कभी खत्म नहीं होता। आस्तिक एक इच्छा पूरी नहीं हुई, उसका विश्वास खत्म हो जाता है ईश्वर से। नास्तिक जब मुसीबत में आन पड़ता है, ईश्वर को कहता है ये काम हो गया तो मैं मानूंगा तुम्हें। दोनों के पास अधूरा ज्ञान है, इसलिए दोनों जीवन के अंत तक गलत धारणा में, गलत विश्वासों में जीते हैं और मृत्यु के बाद भी उनका आगे का जो जीवन है वो भी धुंध में बीतता है। तो दूसरा प्रश्न, मृत्यु के बाद जीवन है या नहीं है? पहले ईश्वर है या नहीं है? दूसरा प्रश्न, मृत्यु के बाद जीवन है या नहीं है? कुछ लोग कहते हैं, कुछ कहते नहीं है। उनसे पूछा जाता है, आपने इस पर खोज की है फिर बोल रहे हो है, आपने खोज की है फिर कह रहे हो नहीं है, तो कहते हमने तो कोई खोज नहीं की, बस कहीं से हमने मान लिया। तो उनको कहा जाता है खोज करो, फिर डिसाइड करो कि है या नहीं है। और तीसरा प्रश्न, कर्म बड़ा या भाग्य बड़ा, ये भी सवाल, ये शुरू के सवाल है, आगे तो और गहरे सवाल है, गहरे सवालों पर तो काम करना है, मगर ऊपरी ऊपरी जो सवाल लोगों के अंदर उठते रहते हैं और वे बिना खोज किए एक धारणा मन में रखकर वाद विवाद करते रहते हैं। तो कर्म बड़ा है या भाग्य बड़ा है। और चौथा सवाल, मूर्ति पूजा करें या न करें, ये भी सवाल लोगों का सुलझता नहीं है। तो आज का यही विषय है, तो इसको गहराई से हम समझेंगे। सबसे पहले आपने समझा कि दोनों बातें आकार की और निराकार की एक ही फिल्म है। दोनों बातें ज्ञान की और भक्ति की एक ही फिल्म के दो हिस्से हैं। जो लोग कहते हैं मूर्ति पूजा करनी चाहिए और जो कहते नहीं करनी चाहिए, दोनों एक ही फिल्म देख रहे हैं, कुछ इंटरवल के पहले का, कुछ इंटरवल के बाद का, और दोनों झगड़ रहे कि हम सही है, हमारी फिल्म अच्छी है। वो कहता नहीं हमारी फिल्म अच्छी है। मगर उन दोनों को नहीं मालूम, जो फिल्म देखकर आप झगड़ा कर रहे हो उसका एक ही डायरेक्टर है, एक ही डायरेक्टर है। सिर्फ अज्ञान की वजह से कि जो सामने वाला कह रहा है उसी फिल्म का पार्ट है जो तुमको बहुत पसंद आ रही है। सामने वाले से जिस बात पर झगड़ रहे हो वो उसी फिल्म का हिस्सा है। जब ये पता चलेगा तो कैसे झटका लगेगा, आश्चर्य होगा, अरे मैं जिंदगी भर झगड़ता रहा और पता क्या चला मैं वही फिल्म देख रहा था, सामने वाला भी उसी चित्र के बारे में बात कर रहा था। दोनों ने आधी फिल्म देखी इसलिए ही झगड़ा हुआ। दोनों ने पूरी फिल्म देखी होती तो क्या होता, तो उनमें कभी झगड़ा होता ही नहीं। तो इंटरवल के पहले, इंटरवल के बाद कुछ लोग जो ज्ञान को मानते हैं, भक्ति को नहीं मानते, ये भक्ति वगैरह सही नहीं है।
वे इंटेलेक्ट को महत्व देते हैं और कुछ भक्ति को महत्व देते हैं। दोनों एक ही फिल्म देखते हैं। ज्ञान मार्ग पर जब इंसान बढ़ता है तो अंत में उसको भक्ति प्राप्त होती है। बुद्धि के बियॉन्ड वो पहुंच जाता है। बुद्धि से उसको ये मालूम पड़ता है कि बुद्धि की क्या लिमिट है। बुद्धि से ही उसको पता चलता है कि बुद्धि की हद कहाँ तक है। और जो भक्ति मार्ग पर चलता है तो उस पर भी चल चल कर वो अंधश्रद्धा से आगे बढ़कर, मंद श्रद्धा से आगे बढ़कर बुलंद श्रद्धा पर पहुंचता है, ज्ञान प्रकट होता है। तो भक्ति मार्ग से पर्सन ज्ञान पर पहुंचा और ज्ञान से भक्ति पर पहुंचा, यानी दोनों हिस्से एक ही फिल्म के हिस्से हैं। तो झगड़ा खत्म हो गया। जब तक पूर्णता नहीं आई, ज्ञानी को पूर्णता नहीं आई तो वो भक्ति से लड़ते रहेगा, भक्त को पूर्णता नहीं आई तो वो ज्ञान से लड़ते रहेगा। दोनों को पूर्णता की जरूरत है। पक्षी के दोनों पंख दोनों चाहिए, तब पूर्णता आती है, तब वो बड़ी उड़ान भर सकता है। उसी उड़ान के लिए कुएं से हेलीकॉप्टर की तरफ जाने के लिए हम इस विषय पर बात कर रहे हैं, जिसमें समझ में आया कि आकार को मानने वाले, निराकार को मानने वाले एक ही फिल्म की बात कर रहे हैं। कर्म को मानने वाले, भाग्य को मानने वाले एक ही फिल्म की बात कर रहे हैं। कर्म लकड़ी है, भाग्य कोयला है। लकड़ी और कोयले में क्या फर्क है? लकड़ी ही जलकर कोयला बनती है, वो वही चीज है। समुंदर है, उसके अंदर लहर है, लहर और समुंदर अलग नहीं है। जैसे जैसे ज्ञान बढ़ेगा, जैसे जैसे पूर्णता आएगी, तो आप कहोगे लकड़ी से ही कोयला बना, कर्म ही भाग्य है। तो जो झगड़ा हमेशा चलता रहा लोगों का, वो मिटता है। आज का विषय मूर्ति पूजा करें या न करें, इसको समझें कि किस तरह इंसान शुरुआत में मूर्ति के सामने बैठता है। आप मूर्ति के सामने बैठो, घंटों बैठो, मगर आपको वह रिजल्ट नहीं आएगी जो आनी चाहिए थी। एक इंसान टीवी के सामने बैठा है, घंटों बैठा है, उसका क्या फायदा होगा अगर उसने टीवी ऑन ही नहीं की? आप बच्चों को बुलाओ, चलो बच्चों हम टीवी देखते हैं, और टीवी के सामने सबको बिठा दो, टीवी बंद है, सब देख रहे हैं कब चालू करने वाला है टीवी, और आप बैठे हो उसको देखते हुए टीवी को।
तो बच्चे क्या कहेंगे, अरे उस टीवी को जागृत तो करो, उस टीवी को जागृत तो करो। अब वो जागृत शब्द यूज नहीं करेंगे, वो तो चालू भाषा में कहेंगे चालू करो, मगर मूर्ति को भी जागृत करना है। जिस मूर्ति के सामने आप बैठते हो उसको जागृत करना आवश्यक है। बिना जागृत किए अगर आप मूर्ति पूजा करते हो तो मूर्ति पूजा का कोई फायदा होने वाला नहीं, या वह फायदा नहीं होने वाला है जिसके लिए मूर्तियां बनाई गई। जो लोग मूर्ति पूजाएं करते हैं विश्व में बिना समझ के फायदा हो रहा है, लेकिन वह फायदा नहीं हो रहा जिसके लिए वह चीज बनी, जिसके लिए उन आत्म साक्षात्कारी पुरुषों ने बनाई। किन लोगों ने बनाई होगी मूर्तियां? उन्हीं लोगों ने जिन्होंने सत्य जाना। उन्होंने उस सत्य को सांकेतिक भाषा में पहुंचाने के लिए लोगों तक, सिर्फ उस जनरेशन में नहीं, उस पीढ़ी में नहीं, आगे आने वाली हजारों पीढ़ियों में वह सत्य लोगों तक पहुंचे, इसके लिए उन्होंने वह सब ज्ञान उस मूर्ति के अंदर डालकर सांकेतिक भाषा में, ताकि यह पूजा पीढ़ी दर पीढ़ी पूर्वजों से जाएगी और आगे लोग उस मूर्ति पर जो मनन करेंगे उसे जागृत करेंगे, वे फिर से वही सत्य जान लेंगे। लोग बीच में भूल जाएंगे, मगर फिर कोई वापस से उसको जागृत करेगा। जो जागृत करेगा फिर वापस सबको बताएगा, फिर कुछ जनरेशन के बाद लोग भूल जाएंगे, ऐसे चलते रहेगा। तो मूर्ति पूजा अगर कर रहे हैं और मूर्ति जागृत नहीं की, टीवी ऑन नहीं की, तो आपका क्या फायदा होगा? क्या आपकी आस्था बढ़ेगी? टीवी ऑन ही नहीं की, आस्था बढ़ेगी? नहीं बढ़ने वाली। अच्छे संस्कार मिलेंगे? नहीं मिलने वाले। साधना होगी? नहीं होने वाली है। तो न साधना हुई, न अच्छे संस्कार, न आस्था, तो क्या फायदा हुआ? जागरण तो होगा नहीं, और जागरण नहीं हुआ तो कहाँ सत्य जान पाएंगे? तो टीवी को ऑन करना, जागृत करना आवश्यक है। तो जब हम मूर्ति के सामने बैठते हैं, रिमोट कंट्रोल से उस टीवी को ऑन करते हैं, तो वह हमारे जीवन में वह समाचार हमें देती है जिसकी हमें आवश्यकता है।
वरना वो बंद टीवी कोई फायदा नहीं देगी, चाहे आप घंटों बैठे रहे। तो रिमोट से आप मनन का बटन जब दबाते हो, मूर्ति के सामने बैठकर जब आप मनन उपासना करते हो, मौन उपासना करते हो, मनन और मौन का बटन दबाते हो, तब वो मूर्ति जागृत हो जाती है और फिर उसी मूर्ति में आप वह अस्तित्व महसूस करोगे। और एक पत्थर की मूर्ति में भी अस्तित्व महसूस हो गया तो जीती जागती मूर्तियों में तो होने ही वाला है। जिन्होंने ये रहस्य जाना, उन्होंने इस समझ के साथ कि लोग कैसे एक पत्थर की मूर्ति में भी सत्य का अस्तित्व महसूस कर पाएं, वहां संभव है तो हर जगह संभव है। इस समझ के साथ मूर्ति पूजा शुरू हुई।
मूर्ति पूजा करें या ना करें, कैसे करें ईश्वर की सच्ची आराधना, इस पुस्तक में मूर्ति पूजा के रहस्य को उजागर किया गया है। साथ ही इस पुस्तक द्वारा आप मूर्ति पूजा के पीछे छिपी सही और गहरी समझ को प्राप्त करेंगे, जिसे आत्मसात कर आपके मूर्ति पूजा संबंधी समस्त भ्रम मिटेंगे और आप निराकार साकार, आस्तिक नास्तिक इन सभी लेबल से परे होकर सत्य को जान पाएंगे। इस पुस्तक को ऑनलाइन ऑर्डर करने के लिए हमारी वेबसाइट है www.gethappythoughts.org या हमें nine zero one one zero one three two one zero इस नंबर पर कांटेक्ट करें।